आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे आप देख सकते हैं कि अभी गाइस बहुत ज्यादा ठंड हो चुकी है और ठंड इतना ज्यादा हो चुका है यह देख सकते हैं अब बहुत ही ज्यादा है कि इतना ज्यादा ठंड है कि मैं पर अभी तो गया नहीं है और मैं आप ठंड का दखा रहा हूं कि यह देख लिए बहुत ही ज्यादा जो कलाउड है वह हुआ पड़ा है जो यह देखें भाई यह देखिए कि इतना ज्यादा ठंड हुआ बड़ा है और इधर देख लिए कलाउड वह देख सकते हैं पूरा दिख नहीं का है विजिबिल्टी बहुत ही कम है तो मैं इधर चकता हूं आपको लेकर इधर इधर देख लिजिए थोड़ा सा दिखाई दे रहा है इध से वहां तक यह देख सकते हैं आप इस बहुत ही ज्यादा घंड लग रहा है तो है चलते हैं घर मैंने अभी चाई नहीं पी है अभी तक और देख सोते हैं मूँ पे कितना जम गया है वह जो क्लाउड सा है बर्फ सी वह ज्यादा जम चुका है तो गाइस मैं आपको पता ना बता देना चाहता हूं कि आज ठंड इतनी ज्यादा हुई पड़ी है आज टैंपरेचर का कह सकते हैं आज के वैदर में तो आज टैंपरेचर एलेवन परसंट दिखा रहा है मतलब 11 परसंट टैंपरेचर बहुत ही कम है तो अभी तो टैंपर आज कि दिन नहीं जाएगा बाकी और भी दिन देखो कैसा रहता है और आप पीछे हम देख सेथे वह पीड़ पोधा जो है यह बिल्कुल मेरे पास में है तो इसलिए दिख रहा है बाकी आप उधर देख सकते हैं इधर देख भी नहीं रहा है कुछ भी तो देखें कितना बहुत ज्यादा ठंड हो चुकी है तो बैदर आज बहुत खराब है तो उखना मुस्किल है मैंने भाई इतनी ज्यादा ठंड है तो मैंने सोचा कहां पर जाना है तो यह घर पर देखते हैं आज पकोड़े पूड़े निकलवाते हैं साथ में चाय कॉफी कुछ रखते हैं मैं है कि यह जाए जालक़ कर वह चलने रहा हूं चलता तो मेरे मुह के पूरा जो है यह कलावड जो है मेरे मुह पर भर्फ है जैसे कहिते हैं आप आजी मेरे मुह पर मूछाओं पे वैसे ही जम जाता तो इसलिए तो मैं अभी जानी रहा किदर भी तो मैं आपको दिखाता हूँ यह देखें यह देखें गाइस आप अंदाजा लगाईए यहां से कुछ दिखाई दे रहा है आपको यह देखें बहुत ही ज़्यादा यह प्रिवर्ट तो देखी रहा होगा और यह देखें यहां इधर खेतों में आलू लगा हूए आलू का रंग भी गाइस देख लिए कैसा हो गया है यह सब इतने बहुत ज़्यादा ठंड भी पड़िया आज मैं बता रहा हूँ गाइस मेरे हाथ देख लिए यह देखें पूरा ठर गया है इसा नीकया जा रहा है यह देखी प्रोपरली खुल नीरा रहा है गाइस यह देखें जल आप लोग देख पारे हैं मैं हो चुका हो रेडी चलो चलते हैं ठोड़ा गूमने के लिए हें इंग और चलो गाइस खते हैं इदर से जहना पड़ेगा हमें पहले मोटर साइल देखना पड़ेगा है कि नहीं तो आप देख सकते हैं मैं निकल चुगा हूँ गर से और इदर दे लिए पारक पूरक इदर अभी पूरा क्लियर है मौसम दे लिए अभी थोड़ा क्लाउड जो है कम हुआ है तो अभी मौसम बिलकुल ठीक क्लियर है तो चल पड़ दिया है वैसे तो वाइस मैंने का कि चलो कहीं देरी ना हो जाए तो चल पड़े हैं अभी यहां से मुझे काफी दूर जाना पड़ेगा तो यहां से कम सकम 20-25 किलोमेटर उससे भी शाहिए ज्यादा तो चलो जल्दी जल्दपाजी में मैं जा रहा हूं देख सकते ह कितना फॉस्ट के बीचों में जाना है तो यहां से जा रहा ह कि प्वगायशी दिजिए मैं यहां से जा रहा हूं इस ख Михेतों में से इधर से दौर दोय के निकला में इधर से जाना पड़ेगा वहां पर वह सामने में केटा रहा है आपको वहां पर जाना आ तो फिर गाइस मुझे जाना पूड़ा एक्टिवा लेक्टरी में तो यह देख सकते हैं आप मैं निकल चुका हूं सिटी किया और और मुझे काफी तूरी थैग है तो चलो गाइस चल्दी चल्दी चलते हैं हम आपर तो फिर गाइस में आप देख सकते हैं मैं आच पहुँ हूं मैं पर और अभी देख सकते हैं मैं पूरी स्पीड में जा रहा हूं अपने की स्पीड जाज ही नहीं है एक ठाक है तो नतना ज्यादा भी स्पीड चला कर फ्लादिक नहीं करना जाए बच मैं कार रहा हूं तो देख लिए है वी हाइवे पर आया है चलते हैं वहां पर पर ले स्पीड रहा है आया है कर अ कर देल कर दो फास कर दीडों झाल झाल झाल